असलाम अलेकुम वीरन वीनियों ये देखे मैं और हिना जी हमाई मीट शॉप के उपर ते जिदो असी आजए ये तो से तो कोई दकान चोर हुंदानी वेलो कोई बंदा नी सवाय साडे एथे मीट लैन वाला किस्मीरियों की क्या बात है ताहित असी मशूर हैं कि बस बटों को ना बस खाने का ही होता है हाई हाई है वह परिशान ओजी हो मैं भी हम भी कश्मीरी हैं पर बस की करिये सानु चंगा लागदा है गोश्ट असी खाने सुस्त त्रीन लोक ने उन्हा वास्ती पकान बंदोबस्त कार लिया कि ताडे वास्ते हाल चीज मैरिनेट करके रखीय यह शुवारमा मिक्स करके रखा वै मैंने यह लिया था मैं कैंलो मैं मिनी अज कुश करना मिनों भी सारा कुश रहला हम लें पादो तो यह इन्हों ने ने शवार मां हमने लिया यहां करम करम समोसे जाए हैं, वो हमने खाए इस तरह से. शान देवी कुश मसाले ले, कुश है, यान ने अपनी चीज़ां ले यहां, मैंने अपनी चीज़ें ली. तो बस हमने चीज़ें इस तरह ले लो के, तो बस फिर हम पोँच गई गाड़ी के पास. तो ये आ गई ही ना जी भी गाड़ी के पास देखें ते बस फिर असी आए अपने कार मैं क्या आ यानो चला अपना कार वेखन चली तो यानो इते आके अपसट हो गए गर की हालत देखें अब आप देखें किचन को देखा उसने थे बच्चा है ना बस देल थोड़ा हो गया जादा वेखके के साड़े कार नो की हो गया तो देखें आप आगे बस इन्हें में नो ही अपसट कार देता फिर असी की कार नो वेखके कोशोड़ा थे वो बनाएंगे ना उसको अच्छा तो बस फिर आयान नो समझाया थोड़ा कपर फेर वी में लागदा सी आज देने देते में नो लाना ही पिया इसको समझाना पड़ा हम आजड़ा गे एदान आज डे ओफ सी स्कूल दा इंसर डे सी ते मेरे नाली सी सुबा दा बड़ा कोश थी फेर दा फुरदा पिया बस फिर शॉपिंग ते गे बच्चे नोना बड़ा चंगा लागदा है मावानल टाइम स्पेंड करना फिर नायान स्पेशली पिसांद कर दा बड़ा उसको रौनक अच्छी लगती तो बस आज जा तो शॉपिंग कर किसी आए सारा कुश हमने अपनी फ्रीज में सब कुछ सू कर दिया और कुछ जो है मैंने रखा तो मैं कमता नुव खादवा किड़ा सोना श्वारमा लागदा पया है फ्रेज भी हमने सारी अपनी शॉपिंग जो करके लाए थे और राख रुख लई आवे खो एदे वेच ते मर्चां मुट यां मर्चां आवी यसी उत्तों लेगा है फिर मैं और आयान गए वोक करने शाम को यह देखे है यानी अपसट ना हो इनो हमारा घर जाना बिग सर्जरी के थ्रू जा रहा है उसका ऑपरेशन हो रहा है उसको जो है ना वसारा काट रहे हैं स्टिच कर रहे हैं सी रहे हैं और इतना नाइस बनेगा तो फिर अब हम पिर जा रहे हैं ना फिर ना रोना शरू कर दिए हां ये दिवां से उत्रो ये शीड्यों के ना वो शकू है सारे नेज लगें तो ये है हमारा घर हाई यान ते सुबह रोणी लाग प्या मैं लेकिया ही न सुबहा है तो आप सोचें बच्चे घर तूटने पर बनने पर परेशान हो जाते हैं जो बिचारे जिनके माँ बाप एक दूसरे को छोड़ देते हैं माँ कहीं बाप कहीं बच्चे कहीं उनका क्या बनता होगा यह तो बस एक कंस्ट्रक्शन का काम थोड़ा सा हो रहा था है तुसी को कि अटे गांदी चैसा नुगलनास नानिया शुरू का जाते हैं बच्चे कहा है यह यह तो इस तुमच जूए यह तो यह जब शक्री ना एंटेगे चाह्य को कोच थी कैहा है पहले थीक चंगल अड़ पिच्चना पाया है यह यह जो धार क्यू आप सेट विए तह है टूम्च भूनी एध्वर्छ तर वनसाइट शोग था याना के लिए कि आर दिया है। मेरी शूनी बच्ची है, सब चारमोनी है। तबहु देखो जब देखो है, भी अब इस नियुड़ करता है। यह जब लु मैटर्ट करता है। यह बना है बाल पर दो से फाली है। येस पर हास का भी तो दिल करता होगा ना वो अच्छा लगे हाँ लो जी अब जी अब है रहा है पर चल्रा मोटिवेशन भडिए है सादे को क्ष़ बेद तो है ना प्र या करें रोड़ा है , प्र या ना चाहर चाबी है तेरा है मैं आपसलुटी बीटिफुल पेस है है इस चलो ठीज आए यह तो वैट है सारा इदर आगे है बस तुसी वेख लेया बच्चे जड़ ले अपसेट हों तक किना टाइम देना पहन देना पहन देना तो बस घर आके मैंने यह देखें चिकन जो थो मैं अल्रेडी मेरि पैक्टान च्पा कि, घर ले बनाईтесь चीकन बाच जो मैं ता नो रेसेपे दे मचें और बड़ी जबर्देस्ट बनी बड़ी मज़ेदार और इसको इस तरह मैंने चार चार डाल के पैकिट में तो मैंने इस तरह से इसको कर लिया था freeze ऐसे फ्लैट इस फ्रीज़च ना जगा भी है नी को इनी इसका आर्च इस वास्ते फिर चीज़ां जड़ी आने ना और अखंदी बड़ी मुश्क्यालिटी होती है तो मुश्क्यालिटी तो ये बड़ा लफज कड़े आते हैं हो नसी लफज भी ना कड़ी है लफज तो निकल आते हैं ना लफज कड़ने कड़े मुश्कल ने निकल आंदे रहें जैसे टापे कांप रही है थे लफज ने पसंदकार ने ना लफजान है पूरी नेशन पागल हुई है इन लफजों के पीछे अच्छा तो ये देखें मैंने आपको कीमा दखा दिया इस तरह से इस तरह फिर मैंने पैकेट लेके आदा एक में डाल लिया आदा एक में डाल के तो इसको जह है मैंने फ्रीजर में सूट दिया हेट हुटे राक दिया कि चलो जान छूटेगी अब मेरी इससे तो गलफ को यह दोसे भूरी नही बाइ तयस निए मैंनु तो बस बड़ा ही मज़ा आया वो वीडियो मेरी बड़ी पसंद हुई एही गाल लो गई फ्रेजच तो यह देखें अब यह शुवारमा है इसको भी जो है ना यह मेरे खाल मैं फ्रेजच वे चिराख लेया सी क्योंकि यह मैंने नेक्स देफिर बनाया था इन्हों मैं फ्रीज नहीं सी की ता पर बाकी जो मैरीनेटेड चीज़ें थी दोनों वो फ्रीज हो गई थी यह देखें इस तरह से बड़ा जबरदस्त कलर पता नहीं नहीं वेच किया क्यूकमरस में डाली डाला गार्लिक और काली मिर्च यह रेसिपी है ना जी की बेटी जो है जैनब जेबी किचन उनकी है उन्होंने बनाया था तो उन्होंने मुझे का था खाला आप यह बनाएं बड़ा जबरदस्त बनेगा ते मैं फिर ना बना लिया एदे वेच फ पर ऐसी बनाती हूं कोई बात नहीं सबर शुकर करके देख लें थोड़ा सा मुझे टाइम मिलेगा तो फिर मैं ज्यादा अच्छे तरीके से वीडियो बना सकूंगी अभी तो मैंने मैंने लंडन जाना है सैटर्ड़े को एकसल में हमारा वहां पे मुस्लिम शॉपिंग फ कैसा कैसा इवेंट था सब तो यह देखेंगे मैंने पीता प्रैड़ी के ओपर यह जो मिक्स मेट था इसको इस तरह मिक्स कर लिया इमिन लगा के तो इसको मैंने एर फ्रायर के अंदर रख दिया था और यह फिर गिफ्ट एक आया था कहीं से यह भी यहां पर चटनी फिर ये सैलड सब कुछ लगा लगो के ये हमने ऐसे बना लिया ऐसे पकड़ के खाने के लिए एक कबाब ही मैं एर फ्रायर ची बनाएने उसी की में के इसकी मैं अगले नेक्स्ट व्लॉग में जो है न कि मैंने ये दो तरह से बनाया था मैं आपके साथ वो भी आप तक आजाएगी कि मैंने इसको कैसे बनाया था पस साइडें सूटें बदला के हमने फिर ली पीता ब्रेट पीता ब्रेट को गरम करके इस तरह पोकिट बनाई उसमें हमने मेनिज डाली लेट्स डाला और ये हमने इस तरह से ये भी बना लिया था थे बस लाइट जासी डिनर आज कोई तना वो नहीं था तो नेक्स्ट व्लोग में मिलते हैं आई होप आपको आज का व्लोग अच्छा लगागा ओके जी अलाफेज